दोस्तो एक्सल में सीट को पासवर्ड से प्रोटेक्ट करने के लिए हम रिव्यू टैप पे जाके प्रोटेक्ट सीट पे क्लिक करके पासवर्ड लगा देते हैं ये सब को पता होगा है ना मैंने sheet को password से कर दिया protect अब मैं इसमें कहीं कोई change नहीं कर सकता अब मैं अगर इस file को किसी के साथ share करता हूँ और सामने वाला बंदा मेरे से बोलता है कि मुझे इसमें कोई change करना है आप मेरे को password बता दीजिए अगर आप उसको password बता दोगे sheet को unprot protect करने के लिए तो आपका पूरा data unprotect हो जाएगा वो इसमें कहीं भी कोई change कर सकता है इस वीडियो में मैं आपको कुछ अलग सिखाने वाला हूँ वो यह कि हम अलग-अलग range पे अलग-अलग password लगा सकते हैं अलग-अलग range पे ना कि पूरी sheet पे हमने जो password अभी लगा है व से और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं हूँ दीपक आपका दोस्त लेट्स बिगिन इस टॉपिक तो अलग-अलग range पे अलग-अलग password कैसे लगेगा दोस्तों आप देखिए यहां से मैंने यह range 1 कर ली select मैं इस range पे एक अलग password लगाऊँगा range select करने के बाद review टैब में आप जाईए यहां एक option मिलेगा allow edit range इस पे click कर दीजिए और यहां new पे click कर दीजिए new पे जब आप click करोगे तो यहां आप देखोगे range आपकी automatic select हो जाएगी जो आपने यहां से select की हुई है और यहां इसका आप कोई name दे सकते हो कोई भी name दे सकते हो यहां पे range 1 लिखा हुआ मैं यही रहने देता हूँ और नीचे यहां पे range password है जो range आपने select की है इसके लिए password आप यहां पे set कर दीजिए मैंने यहां पे password आल दिया 123 ओके कर दिया दुबार से confirm कर दीजिए password 123 फिर से डाल दिया ओके कर दिया तो यह range 1 यहां पे set हो गिये यहां पे password लग गया उसके बाद हम और कोई range लेते हैं तो और कोई range लेने के लिए आपको new पे click करना होगा यहां पे range 2 लिखा रहा है आप इसका name कोई भी दे सकते हो नीचे यहां पे click कर दीजिए और इसको हटा दीजिए यहां से और अपनी second range कर दीजिए select second range मैं यहां से ले रहा हूँ इन cells को ठीक है यह range मैंने कर दी select और इन पे password मैंने लगा दिया one two three four यह लगाया okay कर दिया one two three four okay कर दिया तो दो range यहां पे add हो गई एक और कर लेते हैं तीसरी तो new पे फिर से click कर लेंगे और यहां पे range 3 है कोई भी name हो सकता है इसमें click कर दिये range के अंदर यहां से इसको हटा दीजिए मालीजिए इस बाहर मैंने ले लिए phone number यह range मैंने लिए और इसका password मैंने डाल दिया one two three four five okay कर दिया confirm कर दिया one two three four five तो इस तरह से जितनी भी range option है इस पे click कर दीजिए और final वाला password आप लगा दीजिए तो मैंने हापे password लगा दिया हापे triple one ठीक है okay कर दिया triple one okay कर दिया seat आपकी हो गई protect seat आपकी protect हो गई है ठीक है कहीं कोई change नहीं हो सकता बट जो range आपकी है यहां से उनमें change कर सकता है कोई भी बट वो भी तब होगा जब password उसको आप बता दोगे इस range का password मैंने set किया है one two three अगर मैं यहाँ पे click करता हूं entry करने के लिए तो password आपस करूंगा तो यहाँ पे allow नहीं entry अब मैंने यहाँ पे click किया change करने के लिए password यहां से पूस रहे तो मैंने password यहाँ पे डाल दिया 123 इस range का password मैंने 123 दिया था okay कर दूंगा तो यह range open हो जाएगी आप इसमें change कर सकते हो यह देखिए ठीक है यहीं change कर सकते हो क्योंकि 123 पासव password फिर देना पड़ेगा ठीक है ना तो यहाँ आप चेंज करोगे तो मैंने इसका password दिया था इस range का 1234 तो यहाँ पे आपको 1234 password इस range का डालना होगा तभी इस range में आप change कर पाओगे okay कर दिया तो यहाँ पे आप edit कर सकते हो ठीक है दोस्तों तो इस तरह से आप इस protect seat के feature क आप फाइदा उठा सकते हो आपको नहीं पता होगा तो अब पता चलिगा दोस्तों अगर आपको seat को unprotect करना है तो उसके लिए क्या करना होगा unprotect seat review tab पे unprotect seat पे आप click कर दीजिए और यहाँ आप password डाल दीजिए जो आपने seat को protect करने के लिए डाला था तो मैंने 111 डाल था ओकी कर दिया तो यह आपकी seat unprotect हो गई है अलाव edit range पे आप click करोगे तो यहाँ पे तीनो password आपको दिख जाएंगे मतलब तीनो range आपको दिख जाएंगी यह बात का आपको धियान रखना दोस्तों जो भी range आपने यहाँ एड़ की है password के साथ वो seat को protect करने के बाद काम करेंगी ठीक है ना आपको seat protect करनी है यह सब करने के बाद आपको seat को protect करना है या तो आप यहाँ पे click करके कर दीजिए या आप यहाँ पे click करके कर दीजिए अगर आपको कोई भी range यहाँ से delete करनी है तो उस पे click करके आप delete कर सकते हो और अगर password वगरा चेंज करना है तो modify पे click करके यहाँ पे password आपको मिल जाएगा इस password पे click करके आप यहाँ से कोई नया password सेट कर सकते हो दोस्तों तो उमीद करता हूँ इतना समझ में आ गया होगा काम का feature है आपको जरूर पता होना चाहिए एक बाल ट्राइ करके देखिए किसी भी तरह की कोई भी समस्या मेरे स थेंकियो दोस्तों, have a nice day, जै हेंद, वन दे मातरम, take care